फिर से स्वागत है आपका सी जी जॉब 2.0 पर। तो दोस्तों आज का रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है दोस्तों यहाँ पे जिला बेमेतरा की तरफ से ITI में जो है यहाँ पे Guest Teacher के Vacancy यहाँ पे जारी हुआ है दोस्तों। देखेंगे कौन कौन से पदों पर जो है आज का जो यहाँ पे Guest Teacher जारी हुआ है। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे बलौदाबाजार द्वारा जो है यहाँ पे दसवीं पास कैंडिडेट के लिए जो है Vacancy निकल के आ रहा है दोस्तों, जिसमें अगर आप दसवीं पास है तो आपको जो है बहुत ही अच्छा यहाँ पे जिसमें कि आपको बीस हज़ार वेतन दिया जाएगा, उस पर जो है आप नौकरी कर सकते हैं, ठीक है। और ये कोई प्लेसमेंट कैंप मैं नहीं बताने वाला हूँ दोस्तों, ये जो है गवर्नमेंट की तरफ से ही यहाँ पे रिक्रूट किया गया है, ठीक है। तो चलिए आप टाइम वेस्ट नहीं करते, सबसे पहले हम ITI में Guest Teacher जारी हुआ है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो जैसा कि आपके स्क्रीन में शो हो रहा है, देख सकते हैं आप, स्वर्गीय चंदूलाल चंद्राकर औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था बेमेतरा जिला की तरफ से यहाँ पे विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें मेहमान प्रवक्ता आमंत्रित करने हेतु यहाँ पे विज्ञापन जारी किया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे बताया गया है कि जिला बेमेतरा में जो संचालित है ITI के लिए जो है प्रशिक्षण सत्र 2022-23 हेतु जो है मेहमान प्रवक्ता यानी कि गेस्ट लेक्चरर हेतु जो है आपको निर्धारित प्रारूप में जो है आमंत्रित किया गया है आवेदन। तो जो भी इच्छुक कैंडिडेट है जिनके पास भी योग्यता है वो अपना आवेदन जो है अंतिम तिथि जो कि दिया गया है 20 फरवरी तक आपको इसमें जो है डाक के माध्यम से या फिर जो है आप स्वयं उपस्थित होकर इसमें आवेदन कर सकते हैं। कहाँ पर करना है आवेदन तो देख सकते हैं, जिला बेमेतरा, पिन नंबर दिया गया है 491, सॉरी दोस्तों मैं स्टार्टिंग से बता देता हूँ, कार्यालय अधीक्षक औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था बेमेतरा, कुबिया चौक, रायपुर रोड, बेमेतरा जिला, पिन नंबर दिया गया है 491335 के पते पर जो है पंजीकृत डाक से अथवा स्वयं उपस्थित होकर आप इसको जमा कर सकते हैं आवेदन के प्रारूप को, ठीक है। तो यहाँ से हम देखते हैं रिक्त पदों की जानकारी। तो यहाँ पे दिया गया है fitter, electrician, COPA, workshop calculation, engineering drawing और मैकेनिकल डीजल, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के लिए जो है यहाँ पे पोस्ट जारी हुआ है दोस्तों, ठीक है। उस हिसाब से जो है यहाँ पे अलग अलग ITI दिया गया है, नवागढ़ है, बेरला, मारो, बेमेतरा, इन अलग अलग ITI में जो है अलग अलग पोस्ट यहाँ पे जारी हुआ है। तो इसका अवलोकन आप कर सकते हैं दोस्तों। और इसमें हम बात करें शैक्षणिक योग्यता की, तो इसमें जो है यहाँ पे पुरानी पद्धति से ग्यारहवीं उत्तीर्ण और जो है संबंधित जो ट्रेड है उसमें ITI उत्तीर्ण यहाँ पे मांगा गया है दोस्तों। सभी ट्रेड्स के लिए उसी प्रकार से योग्यता इसमें दिया गया है, तो इसका अवलोकन कर सकते हैं। अगर आप ITI पास है संबंधित ट्रेड से तो इसमें आवेदन करने के लिए पात्र रहेंगे। अब बात करें आपको जो है इसमें चयन प्रक्रिया किस प्रकार से होगा, तो इसमें जो है आपके शैक्षणिक योग्यता में प्राप्तांकों के मेरिट के आधार पर जो है इसका मेरिट सूची तैयार किया जाएगा दोस्तों। उसके अनुसार जो है आपका इसमें सिलेक्शन होगा, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है CTI और ATI प्रमाण पत्रधारी अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में जो है निर्धारित तकनीकी योग्यताधारी अभ्यर्थी यानी कि जो संबंधित ट्रेड से अगर आप उत्तीर्ण हैं तो उनको जो है यहाँ पे भर्ती लिया जाएगा, ठीक है, आपके प्राप्तांकों के आधार पर। नियम एवं शर्तें देख सकते हैं। और इसके लिए जो है दोस्तों छत्तीसगढ़ के पूरे संपूर्ण जिले से कैंडिडेट इसमें आवेदन करने के लिए पात्र रहेंगे और जो है इसमें अनुभव आवश्यक नहीं है, स्पष्ट रूप से यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। चयन सूची जो है संस्था के सूचना पटल यानी कि वेबसाइट में जो है मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाएगा, तो आप वहाँ से अवलोकन कर सकते हैं। अब बात करें इसमें सैलरी वगैरह क्या दिया जाएगा, तो जो है इसमें प्रशिक्षण कार्य के लिए जो है प्रति घंटे एक सौ पच्चीस रुपये की दर से जो है प्रति कालखंड जो है आपको इसमें दिया जाएगा प्रतिदिन के हिसाब से। तो कुल पाँच घंटे जो है आपको वहाँ पे प्रशिक्षण देना होगा दोस्तों। तो इस प्रकार से जो है कुल महीने का आपका बन जाएगा तेरह हज़ार रुपये प्रति माह आपको इसमें दिया जाएगा, ठीक है। तो आवेदन का प्रारूप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको जो है आपको फ़ोटो चिपका देना है, सेल्फ अटेस्टेड करना है और जो है सभी शैक्षणिक योग्यता इसमें रोजगार पंजीयन वगैरह, जाति निवास प्रमाण पत्र सब अटैच करना है और उसको जो है सेल्फ अटेस्टेड करना नहीं भूलना है दोस्तों, तभी जो है आपका फॉर्म एक्सेप्ट यहाँ पे किया जाएगा, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट रिक्रूटमेंट की तरफ।
नेक्स्ट दोस्तों।
रिक्रूटमेंट है कार्यालय जिला परियोजना लाइवलीहुड कॉलेज जिला बलौदा बाजार भाटापारा की तरफ से यहाँ पे जारी हुआ है, जिसमें कि ये पहले से जारी हो चुका है दोस्तों। ये विज्ञापन इसमें जो है चेंजेस किया गया है, यानी कि संशोधित विज्ञापन यहाँ पे जारी हुआ है, जिसमें क्या चेंज हुआ है उसके बारे में हम आज के इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं जिला परियोजना लाइवलीहुड कॉलेज सोसाइटी जिला बलौदा बाजार भाटापारा हेतु जो है डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर मेहमान प्रशिक्षक हेतु जो है आमंत्रित किया था आवेदन, जिसमें कि बताया गया था कि domestic data entry operator course में जो है आपको ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर्स का जो है सर्टिफिकेट अनिवार्य बोला गया था दोस्तों। तो ऐसे बहुत से कैंडिडेट हैं जिनके पास जो है ट्रेनिंग ऑफ ट्रेनर का सर्टिफिकेट नहीं है। तो राज्य कार्यालय के निर्देश के अनुसार जो है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर प्रशिक्षण योजना यानी कि सी I T S प्रशिक्षित युवाओं को जो है ट्रेनर की जो अनिवार्य जो प्रमाण पत्र बोला गया था उसको जो है छूट कर दिया गया है। तो अगर आपके पास ये ये प्रमाण पत्र नहीं है तो भी आप इसके लिए पात्र रहेंगे दोस्तों, ठीक है। इसको अनिवार्य नहीं किया गया है, इसको हटा दिया गया है योग्यता से, ठीक है। तो अब अगर आप केवल जो है दसवीं पास है और आपके पास जो है कंप्यूटर का ज्ञान है, एक वर्षीय डिप्लोमा अगर है तो आप इसके लिए पात्र रहेंगे, ठीक है। देख सकते हैं डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर मेहमान प्रशिक्षक हेतु जो है संशोधित विज्ञापन जारी किया जा रहा है। जो पूर्व में इसमें आवेदन कर चुके कैंडिडेट है उसको जो है दोबारा इसमें आवेदन करने की कोई आवश्यकता यहाँ पे नहीं है, ठीक है। अब इसमें आपको कब तक आवेदन करना है तो इसमें तीन फरवरी 2023 तक इसमें फिर से आपको आवेदन मंगाया गया है, ठीक है। तो जो कैंडिडेट इसमें छूट गए थे वो इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो कार्यालय जिला कौशल विकास प्राधिकरण कक्ष नंबर सेवनटीन में जिला बलौदा बाजार भाटापारा में आमंत्रित किया गया है। आवेदन पत्र जो है आपको रजिस्टर्ड डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से यहाँ पे मंगाया गया है दोस्तों। तो देख सकते हैं नेम ऑफ पोस्ट एक ही पोस्ट रिक्त है, डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर, जिसमें कि आप केवल जो है टेंथ पास यहाँ पे दिया गया है और अगर आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा है तो आप इसमें एप्लीकेबल रहेंगे दोस्तों। चयन प्रक्रिया जो है उसी प्रकार से आपको, जैसे कि मैंने पूर्व के वीडियो में आपको बताया था इस संबंध में, तो इसका अवलोकन अगर आप नए कैंडिडेट हैं और पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को Subscribe और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस PDF का जो डाउनलोड लिंक है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में प्राप्त हो जाएगा दोस्तों। इसमें आपको जो है अट्ठारह हज़ार जो है प्रति माह वेतन मिलेगा और ये जो है पूर्णतः संविदा आधार पर यह भर्ती लिया जा रहा है और छत्तीसगढ़ के जो है स्थानीय निवासी इसमें आवेदन कर सकते हैं, चाहे आप, आप किसी भी ज़िले से ही क्यों ना हो। ठीक है, इस संबंध में आपको स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र जो है इसमें अटैच करना होगा। आवेदन का प्रारूप यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए यही था दोस्तों, मिलते हैं इसी प्रकार से एक और नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।